नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है IND Hindi tech channel में। दोस्तों, यदि आपके पास axis bank का credit card है और उस credit card की लिमिट को बढ़ाना चाहते हैं यानी इंक्रीज करना चाहते हैं, तो आप सभी को पता होगा कि axis bank आपसे डॉक्यूमेंट मांगती है। इनकम टैक्स रिटर्न पेपर दिखाओ, इनकम प्रूफ दिखाओ, बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर मैंने एक अलग से आपको वीडियो बनाकर दे रखा है कि कैसे कैसे वहाँ पर डॉक्यूमेंट मांगी जाती है और आप कैसे डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकती हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि axis bank अगर खुद से वहां पर आपको ऑफर करती है कि आप अपने क्रेडिट लिमिट को बढ़ा लो, इंक्रीज कर लो, लिमिट इतना से इतना कर लो, तो ऐसे स्थिति में आपको जो है डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। इंस्टेंट में सिर्फ आपको अवेल करना पड़ता है, उसे एक्टिवेट कर लेना होता है। तो इस वीडियो में सारा कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे। ऐसे भी axis bank की तरफ से बताया गया है कि फेस्टिव ऑफर दिया जा रहा जिसमें आप लोगों का क्रेडिट लिमिट बढ़ाया जा रहा। तो सारा कुछ इस वीडियो में देखेंगे, वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिएगा। axis bank के क्रेडिट लिमिट को बढ़ाना चाहती हैं तो आप इंटरनेट बैंकिंग के मदद से भी बढ़ा सकती हैं, जो कि यहाँ पर इस वीडियो में तीन प्रोसेस बताने वाले हैं। तीनों में से जो आसान लगे वो आप प्रोसेस करके अपने credit card की लिमिट को बढ़ा लीजिएगा अगर axis bank की तरफ से ऑफर दिया गया है तो। तो चलिए शुरुआत करते हैं इंटरनेट बैंकिंग की मदद से आप axis bank credit card की लिमिट को कैसे बढ़ा सकते हैं।
यदि आप credit card की लिमिट को axis bank के इंटरनेट बैंकिंग की मदद से बढ़ाना चाहती हैं तो सबसे पहले axis bank डॉट कॉम पर आपको आ जाना रहेगा। आने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल की आइकन है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद पर्सनल बैंकिंग है तो पर्सनल बैंकिंग के लॉगिन पर क्लिक करना होगा। यदि आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर चुके हैं तो लॉगिन बटन पर क्लिक करिए। लॉगिन बटन पर क्लिक करोगे आपके सामने लॉगिन की ऑप्शन आएंगे, जिसमें सबसे पहले लॉगिन आईडी के मदद से जहां पर आप अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर पाएंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिल जाता है आप लोगों को डेबिट कार्ड। डेबिट कार्ड के जरिए यहाँ पर लॉगिन करने के लिए कार्ड नंबर पिन दबाना होता है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड डालकर लॉगिन करना होता है। एमपिन के जरिए लॉगिन करने के लिए या तो कस्टमर आईडी डालिए, नहीं तो मोबाइल नंबर डालिए। कस्टमर आईडी यहाँ पर और एमपिन डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। तो हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड है, चलिए यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर यहाँ पर लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। या तो आप यहां पर credit card वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जा सकते हो, नहीं तो यहां पर साइड में आपको कार्ड वाला ऑप्शन मिलता है, इस पर भी क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको डेबिट कार्ड, उसके बाद credit card की ऑप्शन नजर आएंगे। जो भी आपका credit card बना हुआ होता है वो यहाँ पर बता दिया जाएगा। जैसे मेरे पास फ्लिपकार्ट Axis Bank है तो सिंपल से फ्लिपकार्ट Axis Bank पर क्लिक किए हैं। उसके बाद डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से आपको दिखाए जाएंगे। आपको क्लिक करना है सर्विसेज वाले ऑप्शन में, तो आप यहां पर सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कन्वर्ट टू ईएमआई, उसके बाद जो भी ट्रांजैक्शंस रहेंगे आपको दिखा दिया जाएगा। आपको स्लाइड करना है नीचे की तरफ, आपको यहां पर दिखाई देगा credit card limit increase वाला। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हैं।
यहाँ से इंस्टेंट लोन की व्यवस्था उपलब्ध कराई गई है, उसके बाद credit card अपग्रेड करने की और credit card की लिमिट को इंक्रीज करने की। तो यहाँ पर credit card लिमिट को इंक्रीज करना चाहती हैं, उस पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कंग्रेचुलेशंस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बताया गया है कि आप एलिजिबल है अपना नया क्रेडिट लिमिट बढ़ाने के लिए, यानी कि करंट में चालीस हज़ार रुपया का लिमिट है और यहाँ पर आप पैंतालीस हज़ार रुपया तक बढ़ा सकते हैं। 26 नवंबर 2021 तक डेट दिया गया है, तब तक प्रोसेस कर लेना है, नहीं तो ये खत्म हो जाएगी, यानी आपको जो लिमिट इंक्रीज करने की ऑफर मिला है वो समाप्त हो जाएगी। तो आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करके उसके बाद अवेल नाउ बटन पर नीचे में आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही अवेल नाउ बटन पर क्लिक करती हैं, यहाँ पर आपका credit card limit increase हो जाता है।
तो इंटरनेट बैंकिंग का प्रोसेस आपने देख लिया। अब बात करते हैं कि एसएमएस के जरिए आप axis bank credit card की लिमिट को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं।
दोस्तों, यदि आप लिमिट को एसएमएस के जरिए बढ़ाना चाहते हैं तो axis bank की तरफ से एसएमएस भी किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। इनका ये कहना है कि फेस्टिव ऑफर है और इसमें जो है axis bank की credit card लिमिट को इन्हेंस कर सकते हैं, यानी कि आप बढ़ा सकते हैं, जो कि लिमिट मिला है पैंतालीस हज़ार, इससे पहले मेरा चालीस हज़ार रुपया था। तो आपको एसएमएस क्या करना है, एसएमएस आपको करना है C L E six zero eight one, यानी कि सी एल ई टाइप करना है कैपिटल लेटर में। उसके बाद आपका जो कार्ड है उसका लास्ट फोर डिजिट टाइप करना है और five six one six one six double zero पर आपको भेज देनी है, जो कि डेट भी मेंशन रहता है कि इतने तारीख तक आपको भेज देनी है।
तो आपने एसएमएस का प्रोसेस देख लिया। जो कुछ भी हमने बताया ना वो आपको कैपिटल लेटर में लिखना है और अपने कार्ड की लास्ट फोर डिजिट लिखना है और अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से भेजना है। जो आपके कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा, रजिस्टर होगा, उसी नंबर से आपको भेजना है और इंस्टेंट में आपका जो क्रेडिट लिमिट है वो बढ़ा दिया जाएगा। अब वक्त आ चुका है मोबाइल बैंकिंग का। मोबाइल बैंकिंग के जरिए भी अच्छे से जान लीजिए, समझ लीजिए कि कैसे credit card की लिमिट को इंक्रीज कर सकती हैं।
यदि आप axis bank के मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए लिमिट को इंक्रीज करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक्सिस मोबाइल ऐप को खोल लीजिए और यहां पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अकाउंट कैसे बनाना है इस पर डिटेल में वीडियो बना दिया हूं। वीडियो अगर आप देखे होंगे तो आपको पता होगा, अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके देख लीजिएगा। देखिए मुझे एक बैनर शो हो रहा है, get an instant credit limit enhancement, जो कि आप देख सकते हैं और यहाँ पर लिखा गया है on your Axis bank credit card no additional cost, यानी कि किसी भी प्रकार की एडिशनल कॉस्ट नहीं लिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर बैनर पर ही क्लिक करके देख लेते हैं कि कहाँ लिया जाता, लेकिन फिलहाल लॉगिन की प्रोसेस बता देती हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो लॉगिन पर आपको क्लिक करना है, अपना एम पिन दर्ज करके लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन में हमने लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर credit card की ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर credit card की डिटेल आ गई है। उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे सर्विसेज वाले ऑप्शन पर।
उसके बाद हम लोग स्लाइड करके नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर क्रेडिट लिमिट इंक्रीज, यहाँ पर व्यू ऑफर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ पर स्लाइड करके नीचे आएंगे, सबसे ऊपर ही credit limit increase view offer पर क्लिक करेंगे। व्यू ऑफर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, कंग्रेचुलेसन्स, आपका करंट चालीस हज़ार रुपया की लिमिट है, आपको पैंतालीस हज़ार रुपया तक की लिमिट दिया जा रहा। बस आप टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करके अवेल now पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर एम पिन दर्ज करें और आपका काम कंप्लीट। तो इस प्रकार से आप क्रेडिट लिमिट को इंक्रीज काफ़ी आसानी से कर सकते हैं।
तो फाइनली दोस्तों आप लोगों ने सारा कंप्लीट प्रोसेस देख लिया, इंटरनेट बैंकिंग, एसएमएस और मोबाइल बैंकिंग। इन तीनों में से जो प्रक्रिया आपको आसान लगे उसके मदद से आप अपने credit card के लिमिट को इंक्रीज कर सकती हैं। आपको मैसेज आ जाता है axis bank की तरफ से, नहीं तो उनकी तरफ से कॉल करके भी बता दिया जाता है कि भाई आपका लिमिट बढ़ाने की ऑफर है। तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा आपको ऑफर दिया गया या फिर नहीं दिया गया, और आप भी जाकर चेक ज़रूर करिएगा। इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मैंने दिया है, आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव महत्वपूर्ण वीडियो के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलती हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।